भारत हमारा वतन, जितना ये वतन नरेंद्र मोदी का, जितना ये वतन नरेंद्र मोदी और मोहन भागवत का है, उतना ही ये वतन महमूत का भी है. भारत हमारा देश है. जितना ये देश नरेंद्र मोदी और मोहन भागवत का है, उतना ही ये देश महमूत का भी है. न महमूत इन से एक इंच आगे है, और न वो महमूत से एक इंच आगे है. साथ ही इस धर्ती की खासियत ये है, ध्यान करिएगा, साथ ही इस धर्ती की खासियत ये है, कि ये खुदा के सबसे पहले पेगंबर, अबुल बशर्ब, सेदना आदम आलेहिससलाम की सरजमीन है. आप यहीं तश्रीफ लाए, ये धर्ती इसलाम की जाए पैदाईश है, ये मुसल्मानों का पहला वतन है, इसलिए ये कहना, ये समझना और ये बोलना, कि इसलाम बाहर से आया वा कोई मजभ है, ये सरासर गलत और तारीखी एतवार से बेबनियात है, इसलाम इसी मुलक का मजभ है, और सभी मजाहिब में, सारे धर्मों में, सारे रिलिजन में, सबसे पुराना मजभ है, सबसे कदीम और पुराना भी है, इसलाम के आफरी पेगंबर, हजरत मुहम्म्म स्लिल्लाई लिए इसी दीन को मुकम्मल करने के लिए तश्रीफ लाए थे, इसलिए मैं वाज़ तोर से कहता हूँ, कि भारत, हिंदी, मुसल्मानों के लिए, वतनी और दीनी, दोनों हैसियतों से सबसे अच्छी जगा है, लेकिन साथ ही, इस हकिकत का इद्राग भी जरूरी है, कि अपने ही वतन में रहने का भी एक निजाम और सिस्टम है, अगर वो निजाम दुरूस्त है, तो इस मुलक के बाशिंदों के लिए रहना आसान होगा, और वो निजाम बगड़ जाएगा, तो शेहरियों की जिन्द किस कदर मुखलिस है, हमारा ऐसा समझना है, नमबर एक आइन, नमबर दो जमहूरियत, आइन का मतलब दस्तूर, कांस्टिट्यूशन, या जमहूरियत, और जमहूरियत, यानि डिमोक्रेसी, और नमबर तीन, इनसानी हुकुक, हुमन राइट्स, मौडरन इंडिया की पहच है, आइडिन्टिटी है या हमारी, इस मौडरन इंडिया की अगर कुछ आइडिन्टिटी और पहचान हो सकती है, तो ये तीन चीज़े है बुनियादी तोर पर, हमारा कांस्टिट्यूशन, हमारी डिमोक्रेसी, और हुमन राइट्स, अगर ये तीनों चीज़े मुस्ताकम है, तो फिर ये कहना आसान होगा, कि हमारा मुल्क अपने बाशिंदों के लिए सबसे अच्छी जगा है, लेकिन अगर इन तीनों या तीनों में से किसी एक पर भी कंप्रोमाइज हो जाए, धियान कीज़ेगा, अगर इन तीनों या तीनों में से किसी एक चीज़ पर कंप् मुकनिना यानि क्या कहना चाहिए मुकनिना को लेजिसलेचर इंतजामिया एड्मिनिस्ट्रेशन अदलिया यानि जुडिशिरी और नमबर चार मीडिया इसको जाहिजा लेना होगा इन चार चीजों का हमको जाहिजा लेना है लेजिसलेचर का एड्मिनिस्ट्रेशन का जुडिशिरी का और मीडिया का आगे चलिए इंसाफ की हुकमरानी किसी भी महजब समाच के लिए अदल और इंसाफ सबसे बड़ा मैयार है अदल और इंसाफ के बगेर बड़ी से बड़ी रियास्त और बड़े से बड़ा मुलक बाकी नहीं रह सकता हर हुकमरा का अवली फर्ज अपनी रियाया को इंसाफ महया कराना है मुलक में हम नौमान का क्याम और चराइम से पाक महाशरे की तश्कील इंसाफ के बगेर नहीं हो सकती हमारे मुलको समाच की एक तल्ख हकीकत है कि नसिर्फ हम जालिमों गातिलों और लुटेरों को करार वाकई सजा देने में नाकाम है बलके बेकुसूर अफराद को जान बूच कर गिरिफ्तार किया जाता है और फिर उनको तवीलुल मुद्दत कैद में रखा जाता है और बीस्यों साल गुदरने के बाद अदालत उनको रिया करते थी है ऐसे हजारों वाकात का रिकार्ट पेश किया जा सकता है इसी के मद्दे नजर जम्यत अलमाहिन ने बेकुसूर अफराद की रिहाई और उनके मुकद्दमात की पेरवी के लिए एक मस्तकिल शूबा काइम किया है जिसके दरिये निचली अदालतों से लेकर सुप्रिम कोर्ट तक हम हजारों अफराद के मुकद्मात लड़ रहे हैं यही हमारी तकदीर में रह गया है खास तोर से उन लोगों के मुकद्मात जिनको यूए पिये और देश्चतगरदी के दिगर कोवानिन के तहत बेजा गृफतार किया गया है नीज ये बात भी आम तोर से देखी जाती है कि फसादाद के मौके पर मारे भी मुसल्मान जाते हैं लूटे भी जाते हैं और उल्टा उनको ही खुसूर वार ठेहरा कर कैदोबन की सजा दी जाती है कलेजा थाम लो रूदाद गम हमको सुनाने दो कलेजा कलीम आजिस मरहूम ने का है कलेजा थाम लो रूदाद गम हमको सुनाने दो तुम्हें दुखा हुआ दिल हम दिखाते हैं दिखाने दो जमाना सबर कर लेता है आजिस हम भी कर लेंगे खलिश दिल की मिटा लेने को दो आंसू भाने दो